नमस्कार दोस्तों वेल्कम टो निस्टा क्लास्स जैसे कि आप लोग को पता ही कि अपना जी एस टॉपिक चालू हो चुगा है जी एस में क्या है हम जो पर पिसकार्ट किये हैं सब्सक्राइब उसके साथ हम पैर लेले क्या करेंगे स्टैटिक जी के जो टॉपिक्स हैं उनको और कि ऑगो साथ की साथ लेगे चलेएंगे क्योंकि आज में स्टैटिक जीके की चयांता प्रगी है पहले क्या हो था था जबकारी इचाते की स्टैटिक की dismantles और बच्दिक है कि इस रहास्ताम पीं हो गया या फिर आपने हर्याना सब्सक्राइब करते हैं तो वैसे तो हम पढ़ने वारे हैं नहीं क्या होता है कि हम क्या कर सब्सक्राइब प्रैक्टिकल एगर हम पढ़ने के दिया से तो हम पूरे इंडिया की डावरसीटी के बारे में अच्छे से पता कर सकते हैं तो फिर देख लेख लेधा है अगर आपको निस्टा क्लास का अपसार्ट करें नाम से यह आपको लोगो दिखेगा तो उस पर कहा है आप मिस्टा क् चलिए निस्टानोट के नाम से इस्टाक्लास के जाएगा मुटे तो इस पर क्या होगा टेलिग्राम पर जो भी है मैं जैसे हमने बैच जो चालोग गया हुआ थ्री मांत का टार्गेटिट इस राट किया हुआ है वो क्या है ऑफ-लाइन भी है प्लस ओं-लाइन भी है यूटूब चैनल भी आप हमें जोई पर सब्सक्राइब कर सकते हो तो सबसे पहला टोपी का अंगे इंडिया के जितने भी फेस्टिवल्स है देखो पूरा एक क्लास में हम पूरा टोपिक कतम नहीं कर सकते क्योंकि इंडिया इतना डायर्स कंत्री है वह इतने सारा गडिया लेंगे तो सबसे पहले मं स्टार्ड करते हैं इंडिया की सब्सक्राइब कर sitten करते हैंれた पयों की क्याइब होता है इंडिया चलता है ये चलता है अपनेban लेंटेंकि टिशाओ जाए इन्दु झालेंडर अपना कौन सा फोलोव होता है अपना उता है साहका कलेंडर हुआनि वारस किलन टेंटर आप लोगों कॉअः एंज साहक हो होता है कैसे क्या होता है क्या का क्या रचिनि चरशिए अफ Tea किबारे में कब आता है कुछ से मुझत इमाता है हिन्दु कलेंडर के हिसाब सी ठीग यह शामण में आता है बदरबद में आता है चैतर में आता है आता है या फिर पाल कौन में आता है तो यह सब चायों शीज किसमें कितनी होते हैं तो तीस दिन के इसाद से अगर हम बात करेंगे तो अमारे जो स्टार्ट होता है वह होता है अपना पूरी मा से चालू होता है और बीच में क्या होता है जैसे अमाव से आगी तो साइकल जोती है क्योंकि लुणर मतंद कितने होंगे 30 देजोंगे पूनी मांसे लेकर अमावуса के बीच में कितने दिन होगे लगब की नाम के चले हम 15-Days हो गया फिटें डी अब इस फिफटीं डेज की साइकल को क्या नाम दिया जाता है किसम बख्ष में बाटे गया है और अपना शुक्ल बक्ष क्या होता है तो जैसे हैं हम ने बात किया है कि पूर्णिमा के बाद क्योंकि पूर्णिमा क्या हो गया एक तरसे मन थेल्ड होगया अब पुर्णिमा के बाद जो पहला आएगा क्यों सा एक कम हो गया वितिशे हो गया एक दो तीन चार ऐसे दिन चालो होंगे तो पंद्रा दिन की साइकल जोगी पंद्रवे दिन क्या हो जाएगा अपना अमावस्या जाएगा तो उस 15 डेस को क्या बोलेंगे हम किष्णपक्स बोल और दिन क्या घूरा दिशिसरों कर दोएंगा इस हैं तो मतलब इसको बोल देते हैं हम चान्दिरी राते अद्या ती है तो उसको क्या बोला जाता है तो इसके क्या है चंद्रमा की जामन क्या होती है बढ़ती है तो यह रोशनी बढ़ती है तो मतलब एक तरह से क्या होता है अब इसके बाद हम कलेंटर के बारे में देखेंगे कलेंटर में क्या होता है सबसे पहले क्लेंटर के साथ से अग्रा परिद यह अभी ग्रिगरेन कलेंडर है जनुवरी से लिए के दिसंबर तक बट हिंदू कलेंडर क्या होता है चेत्र महीने से चालो होता है चेत्र वैसाथ जेस्ट हाशाड स्रामन भदरपद आश्मीन उसके बाद कार्तिक उसके बाद मार्क्सिस पोस माग और फालगुन अगर इसक कंपेर करेंगे तो यह कब स्टार्ट होता है अपने मार्च और अप्रेल की बीच में लगबगा अगर देट बात की जाए तो बाइस से लेकिए जैसे दोजा चोविस वाला कब बढ़ा था लगबग 26 मार्च को चेत्र का महीना स्टार्ट होता ठीक है तो हम मान के चलेगी हुए 20 से 25 या 26 मार्च के आसपास इसका महिना चलो होता है तो चेत्र का महिना जो है सबसे पहले कब चालोगा मार्च या अप्रेल के मार्च केने में स्टार्ट होगा और वो अप्रेल तक 30 दिन तक खिषता है ठीक है तो बोली जाए हिंदू कलेंडर का पहला मंत कौन सा होता है चैतर होता है और आगरी मंत कौन सा होता है फालगुन होता है और गर्गेरियन कलेंडर का कौन सा महीना होता है सबसे पहला होता है जन्वरी होता है और स्लास्ट कौन सा होता है अतना 12 मेंने ओता जैसे 3 3 6 3 9 3 12 एक वह बास हाता है औह cancellation Judah मण के बनिमा के दिन को सब दिवार आएगा अपना वह बनिमा के हिसाब से सबसे लास्ट योहार कुन सा होगा आपना बोली होगा अब चैत्र से जाते हैं नए नया साल हिंदू कलेंडर का चालू हो जाता है क्योंकि अगर यह वह अगर मात करें तो जैसे अगर कलेंडर जो होता है जैसे अपना सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं तो सबसे पहले लेंगे लगा लगा के बाद कुछ और चाहपा स्टेट्स लेंगे लगां लगाइब करते हैं अपना हमिज सबसे पहले लगांता है हम कुछ कुछ इंपोर्टेंट्स के बारे बढ़ेंगे पुश्चन तो देखो फैस्टिवल तो बहुत सारे शुटिट के अंदर अगर कोई स्टेट के बारे में तो पढ़ना बहुत सब्सक्राइब कुछ उसके कि हमें अगर बात करेंगे तो टोटल अगर मात करेंगे हम 30 प्रतीश हो जाते हैं तो तो अलग हमें 400-200 फेस्टिवल याद करने पड़ेंगे तो वह याद करना बहुत बुस्किल हो जाता है उस अधिस्टीवल के बारें 3ork की पढ़ते हैं तो हमें दिखेंगे एंडिस्टीवल हमें इंडिम स्थिफल हमें उसको क्या है आसा पर क्या होगा दोते हैं आकट है दोते हैं बला एक तरह से मंदिर के रूप में भी किया जाता है जैसे हिंदु दर्व में उसको मंदिर का रूप देते हैं अब गुद्धिस टब में क्या है उसको मॉनेस्टिक बहुते हैं तो अगर बात कि जाए है मिच फेस्टिवल के बारे में यह लग्दाग का सबसे इंपोर्टे पेंते हैं लामाज फेंते हैं लामाज फोन होते हैं लामाज वो होते हैं जो क्या करते हैं बुद्धिसम को जो प्रोपरगेट करते हैं जैसे अपने हिंदु दर्म की बात करेंगे हैं हिंदु दर्म में क्या होता है कि जैसे सादू संत होते हैं ठीक है यह सब क्या करते हैं यह प्रोमट करते हैं ऐसी क्या और थे बुद्धिसम में गरम बात करेंगे तो उनको क्या बुल देदाए लामा जो देए ठीक है तो यह जो होते हैं यह तरह से वहां की गुरू होते हैं या कि महां पे अच्छी नोलेज होती जिए अपने दर्म के बारे में तो यह क्या करते हैं यह मास्ट पैंके वहां का जो पर्फूमेंस निटोल्स के ठीक है उनकी रूट्स है रेगुलस से हिजाब से वहां पे लांस करते हैं ड्रावा करते हैं तो यह दूसरा चीज़ हो जाती है बुद्धिस फेस्टिवल हो गया तीसरा गया गया अपना यह क्या करते हैं मास पडम संभवग की बात करेंगे तो यहां पर क्या होगा है, जासे हैं अपने मंदिरों में क्या होगा, इंदुर सिगए पीं फिरी गजा बात कि हैं घञे जाना जाता है कहा पर अपना नेपाल साइड या तिबद साइड इसको लूर्ड गुरूब इन पोच्छे के नाम से जाना जाता है तो यह चार पूइंट है गोन को나 से जो दांस करते हैं उसको क्या नाम दिया जाता है उसको चमठ डांस के नाम से जाना जाता है यह फोतो देखरेंगे आप यह कहा है है वाइंक है है तो यहें लामाज हो गया यह तीन-चार पोट है जो आप Сे कूछ सकता है एग्जानमे की में हमिज मुझे क्या होती है या दूसरा आता अपने हमिंश मोनेस्ट्री का एक POINTS हो रहा है जाए है लग में जो सब्सक्राइब को हब आंपने लाइक जायों से वहाँ पर न होगी काक थो आता है झाले हमिश मोनेस्ट्री ज़रू लेके जाएंगे उछलक यहमेट क्या बोलेंगे हम यह क्या होता है जनरली जो गुरु बदम संभव थे उसकी जो बर्थ एन्यवर्च रिये उसकी बर्थ एन्यवर्च्री के उप्लक्ष में या फिर उसको मनाने के लिए हम क्या करते हैं सबस्क्राइब nawet in रिख सब घोकरते हैं तो यह सब रख रखेंगे हैं वेश्की तो coconut ने बुन सिधिर और अपने घैटार उसके पार पे चलते अबने लोस इंपोर्टेंट या क्या होता है इसको कि यह ड़ाक का New Year भी बोला जाता है, लोसार हो ठाइर नोसा ठीड का and जब अपने क्या होते है 15 दिन के लिए इसमें भी वही होता है वह दो तीन चीज जी जैसे क्या होगा अपने माज़कर दान्स हो गया ठीक है और प्रोपेन का जो ड्रेस उप होता है मूँ पैंकी अपना डान्स वांस और गाते हैं और अपना फेस्टीवन बनाते हैं उसके बात क्या होता है यह जब जरुपर बड़ेंगे तो इक्विनौक्स बारे में पड़ेंगे इसीसाम सटमस्पियुद्ग होता है है कि जो राथ यह मतलब इसमें मतलब यह और रात-बिए अब विंटर सोलीस में क्या हो लगबग लगबग 8 दिसमबर से लेकिए 23 दिसमबर से फेस्टिवल बनाय गया था चलने लिए अपना फोगना को फूंग करते हैं एक खास बात इसकी क्या है कि एक चांग पोल नाम की ड्रिक बनाय जाती है चांग क्यों मतलब बात करें तो ड्रिक कैसी होगी पात की और फिये और बänderख पीते हैं अपना नॉसलर पीते तो बात की जाए तो अपना लोसर के क्या पॉइंट शाद रखने हैं अबना लाताकिन यह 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 फिर तिबती न्यूएर हो गया उसके बाद क्या होता है यह कम बनाया जाता है विद्टस और से मजब दिसम्बर के टाइम पर बनाया जाता है तिक है कुछ कफॉमेंस होता है पर बनाया जाता है चांग को लांडिक बनाये जाता है उसके बाद आता है नेस्ट स्टोड़ों Rob ग्रिगेन कलेंटर के हिसाब से अगर हम बात करेंगे ग्रिगेन कलेंटर के हिसाब से तो वह हो गया जून हो गया अगर हम बात करेंगे गिरिगेन कलेंटर के हिसाब से तो वह हो गया जून अगर हिंदू मन्त के हिसाब से बात करेंगे तो वह क्या हो जाता है इतरे से प्लब यह जाते हैं इसकी तो मात के चाहीं इसीट थो बात करेंगा ये किया है बुद्धन बुद्दा के तीम जो फेज है जैसे पर की नयांक्टर में जाला जाता है और मना ओर डैथ को क्या मोथे हम इंप रहे हैं इंप वहां परी निर्वान ठीक है तो यह क्या है गुद्धा की तीन फेस्ट से लाइफ में बर्थ मतलब क्या हो गया एक तरह से उसको संप्रत ग्यान हो गया पूरा ग्यान हो गया तो उसके बाट डैथ हो गया उसकी अपना सरी प्छोड़ाता तो यह चींज उसकी हो जाते हैं इ सलगार में घीा तो मतलब की हुए है उस महीने में जब क्या होते है स्टार्स पर हमें दिखते हैं तो MA यह क्या होता है इसकी इसके कूछ तीन-चार इंपोर्डम पोइंट में है कि माना हालाइट से किया जाता है जैसे जो लाइस ते या फिर न और गेकार तो इसे नाम से नाम से काना जाता है तो यह और ऑफसे टेए है उसके उसके बाद वो कुछ उसको है कि जैसे पाइप को छकर दो कहां है तो और वोशे के नाम से शिआ रहे है खिप दूसरा होुगा चमडान्स हो यह चारवनी चमडान्स ही चमडान्स तो फिर अपना मासँ दान्स फैसाफिख परफॉर्म करी रहे सब तो यह तीन हाइलाइट से इस फेस्टिवल की वह क्या है इसको बुद्ध पुरुनिमा के नाम से जाना जाना था क्योंकि क्या होता है उस हमकी पुरुनिमा के टाइम पर यह बना जाता है तो बुद्ध पुरुनिमा के नाम से जाना था तो दूसरा चोथा फेस्टिवल आ जाता अपना गुस्तार फेस्टिवल पुस्तार जनरली क्या होता है मुनास्ट्री से देखी दोता है तो जितने भी मुनास्ट्री जनल अपना मुनास्ट्री से हो गया हर जितनी भी मुनास्ट्री जनल अदाग में लगब लगव हर मुनास्ट्री में यह तो हर मनाया जाता है क्योंकि यह दो दिन के लिए तो हर मनाते हैं तो वहां कि जितने भी मुश्राइब आपने अपने रिच्वाल सेर्मनीज मूजिक और अपना चंव डान से वो करते हैं तो मोनस्टरी मोंकॉंक्न से होगी जैसे उपने नोमैड्स क्यों लिखा है है कि जब यहाँ च्योहर मनाते हैं में तो उसय ह्पास पर प्योंकि अगोमेड प्रिंगs यह मैं करते हैं या पशूपालतेे हैं चरवार लिö छारा मिलता है आधी है तो इन लीन नहीत होते है मोनेश्टी में होते हैं और अपना क्या होते हैं अथ्य। लिए कुछ फेस्टिवल होगी थिक से होगी फितुग होगी सबस्क्राइब कर दो गीजिए व्यूटर में व्यूटर गया घ्याएगा अप्सें पूछ लिए तो अमने लटाक के बारे में फूछ लिया लटाव में कौन कोचे फेस्टिवल थे सबसे पहले हमने क्या पढ़ा फेस्टिवल थे जो Давайте उसके बार पढ़ें अपना जमुएं कश्मिर के फेस्टिवल posição जैसे क्यार नवर्य होगया शिकारा हो गया खिर मावानी हो गया चरी हो गया नहतना हो गया नश्मुच होग या फिर अपना तुलीं के ius डुह गोड़नीड मतलब होगा एक है तो , सबसे बड़ा टुलीक वारतन को हावना कश्मीर में है उसके भारा में पड़े हैं है तो सार्ट करते हैं सबसेती पहला गाल रवाटा नवरे है फेस्टिवल किष्पी न्यूवर बना कश्मीरी न्यूय्यल गोर जाता है जिस फॉट relação खकरक पुछे जा मनाए जाता है पहलो कि लूख कि जाता है तो कश्मेरी मंधित के जाता है कश्मेरी नु क्या किसी नियGR ho गया आठ किस्की मुझाठ की जाती है सारी का देवी की पूठाइन कि जू बैंगा फैस्टिव्ल उसके बाद हम पढ़ते हैले फेस्टिवल गए है ये फ्लावर है सब्सक्स में में देखाोगा बुकेज में देखा ओगा खास कर दोड़ा महिंग आता है तो दोड़ा क्या होता है विय पीस छेर्ट में जैर में गारते हैं तो यह क्या होता है तो नाम क्या है है इंड्रा गांधि में वरियल है इंडरा गांधि में मॉरियल तुलिप गार्डम इंदरा गांधि में में गार्डम इसका नाम एकिए झाहिक ऑलकुर reward होगám यह क्या है तीज़ınd everywhere स्ट्रावर्ट सब खिल जाते हैं तो यह की ब्यूटी और की सुंदर्दा दर्शानी के लिए यह क्या होता है तुलिप गार्ण के प्रब्लीक स्किले को जाता है और उस तैम पर यह फेस्टिवल की तोर पर या पे मनाया जाता है तो किसे में जाता है तो शोकेश दा मैजिक कि आश्या तुलिप जाता है तो पूशंत पूशे चाहा है जो आपको आफ दिख री हुगी इसनाव को बहुते हैं शिकारा कशीम तो मतलब क्या हो गया यह क्या है इस दल्ले के बात हुँ यह को बात की जाए तो मैं जूम तक क्या हो जाता है देदर क्या हो ृजाती ब़ॉटिटी बॉर्फ पिंगली स्टाट हो क्या होगा जब तरह से सदा सदा दिया जाता है कि वहां की जो पॉब्लिक्स और लोकल सब क्या करते हैं शिकारा जो होगा जब तो इन सिकारा पे बैठ के हम क्या और बीठा के उनको घुमाएंगे तो क्या उका उगा उनका प्रूपर विजन भी प्रमोट हो गया और थोड़ा भी एक्ट इस मौनदा पर निक क्यों जाएगी तो शिकारा क्या होग यह टाइक टैप की बोडन बोट है जो चाहां पर पाय जाती है डनलेग में काहां पर ही अपना शिनगर में है ठीक कब मनाया जाये शिकारा किस से तने वहे यह आск़ लोगा आपना वोड़ फस्ट्टोस खतल रहे हैं। इसे ऊप्लाथ किस्टोस उप्सक्राइब हो गया है चरुल मुंदर कि वहीं नावी दर्श के तक ना देग मनौनी कि पूजा के जाती है, मातर रागनया दीवी की पूजा की जाती है, और generally हीर, भवाणी हीर मतलब क्या होगय की है, इस मातर मंदिर में जो चड़ाया चाहए जाता है प्रशाद गिरूप में, वो क्या होता है? खीर और दूर चड़ाते हैं,चीर और दूर चड़ाते हैं, घी यह जहरने का पानी इसके आपास में के लीचे मंदिर माना जाता है कि में उपर से जहरना बहरा है इसके तो तो यह जो पानी है, इसके कहानी है, इसकी कहानी कहा है, कि यह जब कोई भी आपदा आने वाली होती है, तो यह क्या होती है, कि यह पानी का रंग हो जाता है, इतर से काला हो जाता है, तो मतलब नीला कलर से क्या हो जाएगा, इतर से काले कलर में यह चेंज हो जाता है, तो यह टूहार रहत है तो यह चीज़ हो गी मेवक्त कश्मीर का जोने नवरे देना है उसके बाद आपको नावयाद होने चीह है उसके बाद आता है अपना है पंजाब ठीक है तो थोड़ा क्यों हमने इंट्रोडेक्शन दिया था अज इसके बारे में तो इसलिए खारां लंबा टोपिक हो गया तो पंजाब को मौन देख लेते हैं उसके बाद इस पंजाब में हम क्या देखिंगे ओला महला के बारे में पंजाब से काफी अच्छे से कुर्ष्ध बुटता है उसके बाद करने बूसान की कवर हो गया लोडी ऑगया त्या हो गया को क्या होते है चीذ ke नाम से भी जाने जाता है थाकि है ध्यारो ST एक थे नाम से होते हैं मैंबर्स होते हैं उसके मैं생 करते हैं तो किस को अगले Okay by after the Holy, तो Holy के just अगले दिन से ये दुहार मनाया जाता है, बात की जायए, तो त्व होली के पहले दिन से, ये दुहार मनाया जाता है एकुछ से az Holy के अगले दिन से harvesting दीन का मेला लगता है आन buckram में तीन दिल का मेला लगता है आनенно buckram पंजबी भासा में चेत्र को क्या होते हैं अगर हिंदू बात कि यह क्या हो जाएगा अपना चेत्र मत हो जाता है जनली क्या होतं है इसको ऑला भी बोड़ देंग तीन दिन का मार्च मन्थ नहीं कि यह मैंदमभुर्स में चलंगू एक्किन चलंग डिया है। तो spring harvest festival भी बना जाता है कि जब फसल कटती है या फिर फसल पबनी का टाइम आ जाता उसके अब होद रहेंते वैसागी का पर्व आगे या फिर दूसरी बाहर उची जाए तो भी बैसांगी का पर्व कुई मनाया जाता है तो यह कुछ कुछा गया है कि भी कौन सा तिवाहर मनाए जाता है। जब खार्चापन्त की स्थापना होई थी, या फॉर्मेशन होई थी, उसके उप्लक्स में कौन सा होगा? बैसा कभी बलाओ गया। सब्सक्राइब किस ने की थी गुरु गोविंग सिंगी जो कुम थे सिख के अपने दस्वे गुरु थे कब मनाई थी सोला सो निनना अन्ने बनाए गया था ठीक है अगर डेट पूछी जाए तो को हो जाएगी थर्टीन अप्रियर को बैसा की को बनाए ठीक है तो इसको क्या सब्सक्राइब करते हैं तो फार्मस क्या करते हैं यहां पर रभिक स्कूर्प्स की कटाई शुरू कर दो कर दो कि इस दिए तो बैसा की का पर हो गया तीन चीज़ थी खाल्शाबंत की पोर्मिशन भी हो जाता है तो किसने की थी सब्सक्राइब में 10th सिख गुरु ते कौन अपना की थी तीक है और देट अब कुछी जाए तो 13 अपरेर हो गया ठीक है उसके बाद आता है अपने लोडी लोडी जनली सब जाती होंगे क्या हो गया यह अपना पंजाब का तिवार है तो पंजाब के अलावला यह अपना हर्याना हिमाल्च अपर देश और दिली में गुण भी यह मना यह जादा दागे पीच में क्या होते हैं लगडियों को इक अपर जला दिया जाता है और चल्व की मिठाई बनाए जाती है यह लडू बनाया जाते हैं उसको जनली क्या होते हैं बामें भी डाल देते हैं या फिर उसको थाए भी जाते हैं, तो अगर बात कि जाएंगे बातों, तिलोडी, अगर बात की जाएगी लोडी के बातों, तिलोडी क्या होगया, तिलोडी तिलोडी का अगर हम separate करेंगे तो क्या हो जाएगा ऋर्णीओ जैएगा ए रोड़ी हो जाएगा तो मनाता है हिंदू और सिक्ष मिलके बनाते हैं कब बनाए जाता है मकर सख्रांति के एक दिन पहले ये लोगी बनाए जाती है तो यह चीजे आपको लोग देखी सकते हो अगर बात की जाए तो सूरे के जो परकास होता है सूरे का जो परकास होता है और या फिर अन्य प्राक कसी में लोक या करते हैं झू़ाय को इस तो आर को मनाते हैं तो याद हो गए होगा कि और आपक्र सब्सक्रा क्यों मनाते हैं ANT शिक के जो फस्ट गुरु थे कौन थे दुरुनानद देवजी थे उनकी जो बर्थ है निवर्चर या फिर उनके जनम दिन के उपलक्ष में ये त्युहार मनाया जाता है गुरु पर या फिर गुरुप गुरुप भी बोल देते हैं इसको ठीक कम मनाया जाता है 15 नौमबर को हुआ जाता है थीक है तो गुरुप बर्थ हो गया तंदर नौमबर को बनाया जाता है कहा थी इदर में कहले कि थी इनिवन्टी न्यूस्ट को फिर्ट शी गुरू मुखी ठीक है उसके बाद किया है अमरिज्चत की स्थापना या फिर्ट किस्ने कोच की थी गुरू नामदास जीने स्थाफन पूज की थी उसके बाद अगर बात की जाए यह गुरू कोँटे क्या हुग्प की होग क्या हुगा है और न चुने को मिलेगी क्या होती है क्वानिया चलते डिए ंवाणिया फट्रवचनि- पट्रव्चनि शो मोतर है तुप इसके बाद क्या हुगए United गुरु पर बुर्ण साहईब के बाद आपने टीजह दो पंजाब का लास्ट बात कि जाए तीजहों का लॉत लॉठ वेड़ान साहिब भराई जाता है यहां पर क्या होता है यह कम रह जाता सबसे पहले तो तो तीजहों का दो फोने जब वर्शा मिक्वातीज इस अब पर नहीं निशादी होई है जिनकी वो सब क्या होती है अपने गढ़ पर वापिस आ जाती है और वापिस प्रक्राइब उनको नहीं कपड़े और गिफ्स की रूप में वापिस दिया जाता है और उनके लिए क्या होता है कि जूल भी डाली जाती है तो तीस का दोहार कम बनाया जाता है तो फूल मंत क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा एक तरह से पूनी मात तो तीसरे दिन से लेके पूनी मागे दिन मतलब तेरह दिन तक यह दोहार मनाया जाता है इसमें क्या होता है इसके जो भाई है अगर कोई नहीं आप आती है तो भाई क्या पर जाते हैं और उनके लिए क्या हो जाते हैं एक संधारा टाला में पूने लिए पर इस सब उन्क उंके नयां के माई लेकर जाते को जाते ही है बहुतो क्यास के लिएर के दुट तो तो क्यों बढ़ा तो यह के बारे में टूर्च स्कुर स्क्रागे बारे में थियुक प्रघव कॉस्षन के बारे हम चाहित GRF सब्सक्राइब करें तो जितना easy way में मैंने कोशिज की मेरे साबसे आप लोगों को समझ आजाना चाहिए और थोड़ा तो आप लोगो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक जरूर करना चैनल को सब्स्ट्राइब जरूर करना और जितना होसा कि अगर कोई कमी या कुछ भी है तो आप कमेंट बोक्स में जरूर करके आप बता सकते हो तो क्यूंकि आप लोग कमेंट करोगे पोस्टीव या नेगिटिव जैसा भी कमेंट करोगे हम उससे कुछ नकुछ देखो सीख झाल